भारत में होने वाले वंडे विश्चो कप का शेडियूल जब से अनाउंस हुआ है तब से इस्टेडियम्स को लेकर विवाद हो गया है अब इसको लेकर एक बड़ी ख़वर सामने आई है वंडे वर्ड कप की मेज़ानी करने वाले मैदानों पर इस घरेलू सीजन में टीम इंडिया के बाइलेटरल मैचेज नहीं होंगे बी सीजन बाइलेटरल सीजीज के मैच उन्हें ही मिलेंगे ऐसे में उम्मीद है कि टीम इंडिया वर्ड कप से पहले औस्टेलिया के खिलाप इन मैदानों पर अपने मैच खेलेगी जैशा ने वर्ड कप की मेजबानी करने वाले असोसियेशन को लेटर लिख कर रिक्वेस्ट की है शाह ने उन से भारत के घरेलू सीजन के मैच छोड़ने के लिए कहा और सभी वेन्यों ने उनकी रिक्वेस्ट मान ली है इसमें दिल्ली, धर्मशाला, चेन्नाई, कोलकाता, मुंबई, पूने, हैदराबाद, एहमदाबाद, बैंगलूरू और लखनव शामिल है हालनकि वर्ड कप के वर्म अप मैच होस्ट करने वाले वेन्यों, गोहाटी और तिरुबननपुरम को दुपक्षिये मैचों की मेजबानी में फ्राग्मिक ता दी जाएगी जैशान निव एजनसी PTI से कहा, देश के सभी मैदानों पर वर्ड कप मैच नहीं हो सकते इसका सलूशन निकालने के लिए मैंने वर्ड कप वेन्यों होस्ट करने वाले बोर्ड से रिक्वेस्ट की कि वो अपनी बारी के दुपक्षिय मैच छोड़ दे मुझे सभी को बताते में खुशी हो रही है कि सभी राज्जियों ने रिक्वेस्ट मान ली है अब होम सीजन में उनी शहरों को मैच मिलेंगे दिरहें वर्ड कप की मेजबानी नहीं मिली है आपको बता दें कि वर्ड कप के लिए कई बड़े शहरों और मैदानों को छोड़ा गया है इसमें 1996 और 2011 का वर्ड कर समी फाइनल होस्ट करने वाला मैदान मुहाली की शामिल है नाथपूर, इंद और, राची, राज कोट, रायपूर, कटाक और विशाका पटनम को भी वर्ड कप के मैच नहीं मिले है टीम इंडिया वर्ड कप से पहले औस्टेलिया के खिलाफ तीन बंडे खेलेगी ऐसे में उम्मीद है कि इन शहरों में ही औस्टेलिया सीरियस के मैच कराए जाएंगी वर्ड कप के बाद फिर टीम इंडिया न्यूजिलेंड और अफगानिस्तान के खिलाफ बंडे खेलेगी फिर 2024 में इंगलेंड के खिलाफ पांच टेस्ट होंगे साथी बंगलादेश के खिलाफ दो और न्यूजिलेंड के खिलाफ तीन टेस्ट मैच होंगे